गुड मॉर्निंग मेरे प्यारे प्यारे फ्रेंड्स और ब्रेकफास्ट की तैयारी हो रही है फ्रेंड्स। ब्रेकफास्ट में काफ़ी टाइम के बाद बन रहे हैं gobhi ke parathe और gobhi ke parathe काफ़ी टेस्टी लगते हैं और काफ़ी अच्छे और डिलीशियस बनते हैं। मेरे हस्बैंड को gobhi ke parathe काफ़ी पसंद है, तो इसके लिए मैंने गोभी कद्दूकस कर ली थी, उसमें हरा धनिया डाल दिया था, हरी मिर्च भी डाल सकते हैं आप, हरी मिर्च भी डाली थी मैंने। और बाकी इसमें नमक, हल्दी, थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च और सब्जी मसाला डाल दीजिएगा। थोड़ा सा मैंने अजवाइन और जीरा भी इसमें क्रश करके डाला था। आप चाहे तो जीरे का वो जो पाउडर होता है वो भी डाल देते हैं, सकते हैं, वो जो उसे भूनकर बनाते हैं। उसके बाद मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया था और इसका गोभी का पानी मैंने सबसे पहले किसी कपड़े की हेल्प से निचोड़ लिया था। और उसके बाद आटा भी गूँथ कर रखा है और आटा मैं थोड़ा पहले गूँथ कर रख देती हूँ ताकि थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। और उसके बाद यहाँ पे ऑयल गर्म हो रहा है, मैं ये ऑयल में ही बनाती हूँ पराठे और आज मैं सिंपल तवे में बना रही हूँ। कभी कभी नॉन स्टिक पैन में भी बना लेती हूँ, बट आज सिंपल तवे में बना रही हूँ। और ये मैंने रोटी बेल ली है, रोटी की लोई, और उसमें अंदर थोड़ा सा देसी घी लगाया है। आप चाहे तो देसी घी में भी पराठे बना सकते हैं, उसमें भी काफ़ी टेस्टी बनते हैं। और मैंने स्टफिंग भर ली है इसमें फ्रेंड्स, देखिए पराठे मैं काफ़ी भर कर बनाती हूँ क्योंकि भरे भरे ही अच्छे लगते हैं। और यहाँ पर मैंने रोटी को बेल लिया है। और जो है ये बच्चों के लिए तो मोस्टली मैं देसी घी वाले पराठे ही बनाती हूँ, बट जब अपने लिए हस्बैंड के लिए बनाने हो तब थोड़े से मैं तेल के बना लेती हूँ, जो सरसों का तेल होता है उससे। रिफाइंड तो मेरे घर में बिल्कुल यूज़ होता नहीं है क्योंकि रिफाइंड के हेल्थ जो है मतलब हेल्थ के लिए अच्छा नहीं रहता है रिफाइंड, क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा रिफाइन किया जाता है। उसके बाद देखिए यहाँ पर मैं पराठा बना रही हूँ और इसको मैं काफ़ी अच्छे से सेक कर बनाती हूँ। और मेरे हस्बैंड को बहुत ज़्यादा मोटे पराठे पसंद नहीं है तो थोड़े थोड़े पतले ही बनाती हूँ, मतलब मीडियम वाले, जो ना ज़्यादा मोटे हो ना ज़्यादा पतले। तो इस तरह से सेक रही हूँ फ्रेंड्स और काफ़ी अच्छे बनते हैं gobhi ke parathe और काफ़ी टेस्टी लगते हैं, मुझे भी टेस्टी लगते हैं। और दूसरा पराठा बेल लिया है देखिए फ्रेंड्स। और ब्रेकफास्ट में काफ़ी टाइम बाद पराठे बने थे तो हस्बैंड को भी काफ़ी अच्छा लगा था। उन्होंने बोला हाँ आज तुमने अच्छा बनाया है ब्रेकफास्ट में, वरना रोज़ रोटी सब्जी रोटी सब्जी रहती थी। वैसे उनको भी डेली में तो पराठे पसंद नहीं है, बट कभी कभी होता है ना चेंज के लिए, जब काफ़ी टाइम बाद कोई चीज़ खाओ तो अच्छी लगती है, तो इसीलिए उन्हें फिर इस तरह से अच्छा लगा था। और इस तरह से मैं पराठे बना रही हूँ फ्रेंड्स। आप बताइएगा फ्रेंड्स आपको कौन से पराठे अच्छे लगते हैं। वैसे तो आलू के भी बनते हैं, गोभी के भी बनते हैं, मूली के भी बनते हैं और आजकल तो हरी सब्जी आ रही है तो मेथी के पराठे भी काफ़ी डिलीशियस बनते हैं और उसको बनाते हुए जो खुशबू आती है वो तो माशाअल्लाह क्या खुशबू होती है। तो इस तरह के तो मेथी के पराठे तो मैं बना ही लेती हूँ क्योंकि मेथी तो जब आती है उसको साफ़ करके रख लेती हूँ तो उससे आलू मेथी भी बनती है और मेथी के पराठे भी बना लेती हूँ। और इस तरह से फ्रेंड्स पराठे की तैयारी हो रही है, आप भी मेरे साथ खा लीजिए फ्रेंड्स और टेस्टी टेस्टी ब्रेकफास्ट।
और उसके बाद फ्रेंड्स धूप अच्छी आई थी तो धूप में बैठे थे, थोड़ी देर कपड़े भी सूख रहे थे। जब धूप आती है तो शरीर में जान सी आ जाती है, कपड़े भी अच्छे से सूख जाते हैं। और मेरे हस्बैंड भी एक काम देकर गए थे, उन्होंने बोला था ये जो मतलब जिसमें सब्ज़ी काटते हैं, जो सब्ज़ी काटने वाला स्टैंड होता है, क्या बोलते हैं इसको, चॉपिंग बोर्ड, चॉपिंग बोर्ड उन्होंने बोला था इसको अच्छे से मतलब थोड़ा सा क्लीन कर देना है इसको, क्योंकि यूज़ तो रेयर होता है। अब धीरे धीरे इसको मैं डेली यूज़ में लेकर आऊँगी, मतलब यूज़ किया करूँगी, क्योंकि अगर इसमें एक बार सब्ज़ी काटने की आदत बन जाए तो इसमें सब्ज़ी काटना अच्छा भी रहता है और काफ़ी काम इजी हो जाता है। फिर तो उन्होंने बोला था कि इसको टाइम टू टाइम अच्छे से धोती तो मैं रहती हूँ, पर इन्होंने बोला इसको थोड़ा सा धूप लगाना और थोड़ा सा ऑयलिंग करना भी इसकी बहुत ज़रूरी होता है। तो मैं इसीलिए इसकी सरसों का तेल यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ। सरसों का तेल मैं इसको लगा रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, बट इतना लगाना है इसको, मतलब अच्छे से ग्रीस कर देना है इससे। तो इसीलिए मैं इसी काम में लगी हुई हूँ फ्रेंड्स। और ये अगर आपके घर में भी चॉपिंग बोर्ड है तो इसको बीच बीच में धोते तो हम हैं, इसको धूप भी लगानी चाहिए और इसको ऑयलिंग मतलब ग्रीसिंग भी करनी चाहिए इसकी। और साथ साथ मतलब मल्टीटास्किंग हो रहा है, थोड़ी थोड़ी साथ साथ धूप भी मिल रही है, क्योंकि धूप लेना फ्रेंड्स बहुत ज़रूरी है और लेडीज़ के साथ तो बहुत, लेडीज़ के लिए तो बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हम लोग ज़्यादातर घर के काम में ये सब काम मतलब अपने लिए टाइम लेना भूल ही जाते हैं, अपने लिए टाइम निकालना, और इतने काम में बिजी हो जाते हैं कि हमारे घर में भी धूप आती है तब भी हम उसको एंजॉय नहीं कर पाते। तो थोड़ा सा टाइम निकाल के फ्रेंड्स अपने लिए धूप में बैठा कीजिए, क्योंकि धूप बहुत ज़रूरी है और फ्री का विटामिन डी आपको मिल रहा है, तो इसलिए धूप में तो हमें ज़रूर ही बैठना चाहिए और इंजॉय करना चाहिए। थोड़ा सा टाइम अपने लिए, थोड़ा सा लेट हो रहा है तो थोड़ा सा और लेट हो जाए। और मेरा बेटा भी आ गया तो, तो मैंने उसको भी अपने साथ बैठा लिया। मैंने कहा थोड़ा सा वो भी धूप में बैठ जाएगा मेरे साथ। और वैसे तो बच्चे बैठते नहीं, इधर उधर घूमते रहते हैं और थोड़ा सा रिस्की लगता है कि उनको बोला जाए कि चेयर में तुम खुद ही बैठ जाओ इधर, तो थोड़ा सा डर लगता है क्योंकि बालकनी है और ऊपर है ऊँचे फ्लोर पर। वैसे तो बच्चे समझदार है, ऐसे नहीं एकदम से मैं बोल दूँगी कि खड़े नहीं होना है, चेयर पे बैठे रहना है, तो बैठे रहते हैं। बट ये है कि बच्चे धूप में टिकते नहीं है, इधर उधर इधर उधर जहाँ मम्मा जाएगी मम्मा के पीछे पीछे वो भी आ ही जाते हैं। और यहाँ पर ये क्यूब बना रहा था, बोल रहा था कि मम्मा मैं भी क्यूब बनाता हूँ, और पापा को देखता है बनाते हुए और भैया को देखता है अपने बड़े भाई को, तो इसको भी शौक चढ़ता है कि मैं भी बनाऊँ। चलो और कुछ नहीं तो कम से कम इसको कलर का वो होता है कि हाँ कलर्स का, खैर कलर्स वगैरह तो इसे पता ही है सब कुछ, बट थोड़ा सा हाँ ये हो जाता है कि थोड़ा बहुत बचपन से ही थोड़ा थोड़ा सीख रहा है तो सही है। ये वाला तो मतलब माइंड के लिए होता है, दिमाग तेज करने के लिए तो सही है। थोड़ा सा बच्चों को इस टाइप की एक्टिविटीज़ भी सिखानी चाहिए, कुछ नया भी देना चाहिए, मतलब कुछ सिलेबस से हटकर, पढ़ाई से हटकर कुछ नई चीज़ भी बच्चों को सिखानी चाहिए फ्रेंड्स।
Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे फ्रेंड्स। और आजकल अच्छी धूप आ रही है, काफ़ी कड़क धूप आ रही है। मुझे तो लगता है ऐसी धूप आ रही है कि ज़्यादा देर ज़्यादा कड़क वाली धूप में बैठेंगे तो एकदम से गर्मी गर्मी सी लगने लगेगी। मतलब मौसम एकदम से चेंज हो गया है, अच्छा हो गया है। सुबह और रात की तो अभी ठंड है ही, बट जो दिन का टाइम है वो काफ़ी अच्छा जाता है। और जब सुबह जल्दी मौसम खुल जाता है, धूप सी आने लगती है, तो ऐसा लगता है कि हाँ अब मतलब तो जल्दी जल्दी काम करने का मन भी करता है। और जब मौसम ना खुले फिर तो ऐसा मन करता है कि हाँ फिर काम हाथ ही नहीं चलते हैं और काम करने का बिल्कुल मन ही नहीं करता है। ऐसे लगता है कि कोई काम ही नहीं है, अभी करे भी तो क्या करे। अब थोड़ा सा मौसम चेंज हुआ है, बच्चे भी थोड़ा सा टाइम पे उठने लगे हैं और फरवरी की स्टार्टिंग हो गई है फ्रेंड्स, फेब्रवरी की। और फेब्रवरी में अब बच्चों के एग्ज़ाम वगैरह का लोड है, तो सोच रही हूँ कि अब स्टार्टिंग से ही थोड़ा सा एक्स्ट्रा वर्क करवाना शुरू कर दो फिर, क्योंकि एकदम से प्रेशर आ जाता है। आप भी अगर बच्चों को पढ़ाते हैं तो आप भी थोड़ा सा अब ज़्यादा बच्चों को पढ़ाना शुरू कर दीजिए, क्योंकि फिर एकदम से एग्ज़ाम आते हैं, एकदम से प्रेशर आ जाता है सर पर। और इस बार तो मेरे बच्चों के स्कूल में तो एग्ज़ाम्स उस टाइप के हो रहे हैं जिसमें आंसर शीट्स दी जाएंगी। एग्ज़ाम तो खैर घर से ही होंगे, बट आंसर शीट्स दी जाएंगी और हमको उन आंसर शीट्स पे, मतलब हम इन्विजिलेटर होंगे, हम हमारी प्रेजेंस हमारे हमारे इन्विजिलेशन के अंडर बच्चे पेपर करेंगे। तो इस तरह से होंगे फ्रेंड्स इस बार। और आप सभी को सकट की हार्दिक शुभकामनाएं। जैसा कि सकट गई है, कल सकट थी और हमारे में सकट नहीं रखते हैं, मेरे मायके साइड ससुराल साइड दोनों में ही सकट नहीं रखते हैं। मुझे तो सकट का नाम ही नहीं पता था। और गणेश चतुर्थी भी थी कल, और सकट का मुझे नाम भी नहीं पता था, बट अब यहाँ पर आकर मुझे पता चला है कि सकट और काफ़ी लोग रखते हैं। आप भी बताइएगा फ्रेंड्स, क्या आप सकट रखते हैं? और क्योंकि कल एक हमारे इधर फेस्टिवल होता है तिलक वाला, हल्दी तिलक इस टाइप से कुछ नाम होता है, और उसमें गई थी तो वहाँ पर सुहागन औरतों के लिए होता है ये त्यौहार। वहाँ पर ज़्यादातर लेडीज़ का सकट का व्रत था, तो फिर इसलिए यहाँ पर मतलब काफ़ी, वैसे सकट मुझे एक दो साल पहले से पता चल गया है कि सकट का व्रत होता है, बट हमारी साइड ये बिल्कुल रखा नहीं जाता है। और सकट वैसे एक अच्छा त्यौहार है और अच्छा है, अपने बच्चों के लिए रखा जाता है I think ये व्रत। और इस दिन तिलकुट भी बनाया जाता है या फिर तिल के लड्डू बनाए जाते हैं, तो बढ़िया, इतना तो पता चल गया है इस फेस्टिवल के बारे में। और इसी के साथ कल संडे था, तो कल संडे का दिन भी ऐसे ही गया, बिजी रहा। संडे का दिन तो काफ़ी बिजी शेड्यूल रहता है फ्रेंड्स, क्योंकि संडे के दिन पता ही है आप सबको, मेरा के सबका ही रहता होगा, हस्बैंड जी घर पर रहते हैं तो फिर उनके साथ अब टाइम का पता ही नहीं चलता है और फिर बातें वगैरह करने लगते हैं तो मैं तो मुझे तो बातों में पता ही नहीं चलता है कैसे दिन निकल जाता है। फिर हस्बैंड घर पर होते हैं तो मन करता है उनके साथ बैठकर टीवी भी देखो, बातें भी करो, क्योंकि एक ही दिन छुट्टी होती है मेरे हस्बैंड की, तो लगता है कि उनका दिन अच्छा जाना चाहिए संडे वाला। और फ्रेंड्स आज मंगलवार है, सॉरी आज सोमवार है और कल मंगलवार है। अभी तो कुछ सामान सब्जी वगैरह भी खरीदने वो तो कल जाएंगे। और क्योंकि मंगलवार को यहाँ पर वो मार्केट लगती है जिसमें हम वेजिटेबल्स वगैरह ख़रीदते हैं या कुछ और सामान ख़रीदना हो, जो मेनली तो वेजिटेबल की मार्केट होती है ज़्यादातर, क्योंकि वहाँ से बिल्कुल फ्रेश वेजिटेबल मिल जाती है, तो लोग ज़्यादातर वहाँ से वेजिटेबल ख़रीदने ही जाते हैं। और मैं आपको एक बात बताती हूँ फ्रेंड्स, आ, मतलब कुछ टाइम पहले मैं अपनी वैसे तो हस्बैंड के साथ भी जाती हूँ या मेरे हस्बैंड जाते थे पहले सब्ज़ी खरीदने, या फिर अब मैं ज़्यादातर अपने हस्बैंड के साथ जाती हूँ वेजिटेबल के लिए ख़रीदने के लिए, क्योंकि मुझे थोड़ा सा जब वो सब्ज़ी लेकर आते हैं तो थोड़ा सा फिर मैं कमी निकालती हूँ, अभी ऐसी क्यों लाए, वैसी क्यों नहीं लाए, वैसी ऐसी क्यों लाए। जैसा होता ही है लेडीज़ को, उनको अपनी सब्ज़ी खरीदी, अपनी खरीदी सब्ज़ी पसंद आती है, किसी और की खरीदी सब्ज़ी पसंद नहीं आती है। तो उन्होंने बोला कि तुम ही चला करो मेरे साथ, तुम हर चीज़ में काफ़ी कमी निकालती हो। तो मैंने बोला ठीक है मैं ही चलूँगी, और हम ही जाते हैं वैसे। बट कुछ टाइम पहले मैं बीच में अपनी फ्रेंड्स के साथ जाना शुरू कर दिया था। कुछ मतलब लेडीज़ होती थी, जैसे मेरी कोई फ्रेंड है उसने बोला हाँ सब्ज़ी खरीदने चलना है, तो मैं भी उसके साथ चल पड़ती थी। तो फिर वो जब मैं सब्ज़ी खरीदती थी तो वो तो जैसे होता है ना कुछ लेडीज़ तो इस टाइप से खरीदती है, जो जो ज़रूरत की चीज़ है वही खरीदनी है और कम कम खरीदनी है, मतलब इस टाइप से। बट मेरी थोड़ी सी एक इसमें ये आदत है कि मैं काफ़ी ज़्यादा खरीदती हूँ सब्ज़ी, और मतलब कि इस जैसे ग्रीन वेजिटेबल खरीदनी है तो मैं उसमें सब कुछ खरीदूँगी, पालक भी खरीदूँगी, मेथी मेथी सरसों बथुआ मिल गया तो वो भी खरीदूँगी, मूली के पत्ते भी खरीदूँगी, और अगर कहीं से अब तो वो जो साग मिलता है चने का साग वो मिल गया तो वो भी खरीदूँगी। हरी सब्जी में मेरा ज़्यादा फोकस रहता है, और वो भी एक नहीं दो पालक, दो सरसों, दो मेथी इस टाइप से, क्योंकि मेथी से आलू मेथी भी बनती है, मेथी के पराठे भी बनते हैं, साग में भी डलता है। इसी तरह से पालक से पालक पनीर भी बनती है, पालक साग में भी डलता है, कुछ लोग आलू पालक भी बनाते हैं, तो पालक के पकौड़े भी बनते हैं, तो कई चीज़ें बनती है। तो इस तरह से मैं तो हर वीक काफ़ी ज़्यादा सब्जी लाती थी और काफ़ी ज़्यादा ख़रीद लेती थी। ऐसा है कि मतलब जो मुझे चीज़ मतलब लगती थी कि ख़रीदनी है, हाँ इसका काम है, तो मैं ख़रीद लेती थी। तो फिर जो मैं वो जो मेरी फ्रेंड मेरे साथ गई थी उसने बोला कि तुम्हारा हाथ ऐसा नहीं है, तुम्हारा हाथ ऐसा है इस मामले में, मतलब कि तुम्हारा हाथ ऐसा नहीं है, मतलब तुम बहुत फिजूल खर्च हो। उसने मुझे ये कमेंट किया कि तुम्हारा हाथ इस तरह से पैसे को बचाने वाला नहीं है, तुम्हारा हाथ इस तरह से है, खुला हाथ है तुम्हारा। मैंने कहा हाथ तो मेरा खुला है, बट ये जो मामला है जैसे सब्जी वाला है, इस मामले में अगर आप तुम मुझे फिजूल खर्च बोल रहे हो तो मैं इसमें अपना फिजूल खर्च नहीं मानूंगी, क्योंकि वेजिटेबल्स जो होती है ग्रीन वेजिटेबल्स और आपको फ्रेश मिल रही है, तो मुझे तो लगता है कि वो अच्छे अच्छी क्वांटिटी में ख़रीदना ही चाहिए। उसमें ये नहीं सोचना चाहिए कि हाँ अभी हम पालक ले लेते हैं, इस हफ्ते इससे काम चल जाएगा, नेक्स्ट वीक कुछ और ले लें। हमारे तो जब मोस्टली ज़्यादातर जब भी जाते हैं मंडी में, मतलब जो सब्जी खरीदने के लिए जो लगती है यहाँ पर मार्केट, तो वहाँ पर हम ऐसे ही खरीदती हूँ मैं ज़्यादातर ग्रीन वेजिटेबल्स। तो काफ़ी, जैसे आपने मेरे ब्लॉग्स में देखा ही होगा, स्टार्टिंग से देख रहे हैं कि ग्रीन वेजिटेबल तो मैं काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में लाती हूँ, क्योंकि ये सीज़न भी चल रहा है, सीज़न वाली सब्जी और ग्रीन वेजिटेबल सेहत के लिए भी अच्छी होती है। तो फ्रेंड्स बताइएगा आप कितनी क्वांटिटी में ख़रीदते हैं, क्या आप भी इसी तरह से ख़रीदते हैं या आपको भी लगता है कि मैं सब्जी के मामले के में ग्रीन वेजिटेबल या किसी और मामले में फिजूल खर्च हूँ? बताइएगा फ्रेंड्स, क्योंकि आपका कमेंट से मुझे पता चलेगा कि मेरी फ्रेंड सही बोल रही थी या नहीं गलत बोल रही थी। क्योंकि फिर मुझे भी बाद में घर आकर लगा कि क्या मैं सच में, एकदम दिमाग में बात आती है ना बात कि मैं क्या मैं सच में फिजूल खर्च हूँ फिर। बट क्योंकि मेरे हस्बैंड ने तो ऐसा कभी नहीं बोला सब्जी के मामले में, वो भी ऐसे ही बोलते हैं कि ये सब चीज़ें अच्छी क्वांटिटी में ही खरीदनी चाहिए और अच्छे से खाना चाहिए हरी सब्जी इस सीज़न में जितनी, क्योंकि सर्दी में आती है, गर्मी में तो फिर आती नहीं है, तो इसलिए वो भी ऐसे कहते हैं। तो आप बताइएगा फ्रेंड्स और कि मैं फिजूल खर्च हूँ कि नहीं हूँ।
और फ्रेंड्स उसके बाद इवनिंग में हस्बैंड जी ऑफिस से आ गए थे, तो जैसा उन्होंने बोला था कि कभी-कभी चाय के साथ कुछ अलग सी चीज़ बना दिया करो, उसी के लिए हम बुलाए थे ना शेजवान और हॉट गार्लिक वाली Maggie. तो शेजवान वाली तो मैंने बना ली थी, सॉरी उसकी Receipe आपके साथ शेयर नहीं कर पाई, बट हॉट गार्लिक वाले की कर रही हूँ और फिर बताऊँगी आपको किसका कैसा टेस्ट था। तो यहाँ पर मैंने प्याज और टमाटर यूज़ होता है इसमें, प्याज को फाइनली चॉप कर लिया था और फिर उसको फ्राई कर दिया था, ऑयल यूज़ किया है मैंने फ्राइंग के लिए। और उसके बाद उसमें मैंने टमाटो ऐड किया था, एक टमाटो और एक अनियन यूज़ किया है। अनियन मीडियम साइज़ का था और टमाटो भी मीडियम साइज़ का। तो उसके बाद इसमें दो Maggie बनाऊँगी, दो हॉट गार्लिक सॉरी दो चिंग्स बनाऊँगी, Maggie नाम ही जुबान पर चढ़ा हुआ है, दो हॉट गार्लिक चिंग्स बनाऊंगी। तो डेढ़ डेढ़ कप के हिसाब से तीन कप मैंने इसमें वाटर ऐड कर दिया था। और जब वाटर अच्छे से उबल गया था तो दोनों Maggie डाल दी थी, सॉरी दोनों हॉट गार्लिक डाल दी थी चिंग्स वाली। और उसके बाद थोड़ा सा जिनको पकाने के बाद थोड़ा सा ये जो चिंग्स का मसाला है वो भी डाल दिया था। और जब प्याज लहसुन डाला था उस टाइम मैंने इसमें वो भी डाला था नमक। वैसे तो मैं मिर्च भी डालती हूँ बट चिंग्स वाले में मिर्च ऑलरेडी रहती है, तो इसमें आपको रेड चिली ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद इस मसाले को अच्छे से मिक्स कर दिया था फ्रेंड्स। और ये जो चिंग्स की हॉट गार्लिक है इसका टेस्ट Maggie से मुझे बेटर लगा, या फिर Maggie बार बार खाते रहते हैं उसका टेस्ट मुंह पर चढ़ गया इसलिए भी कह सकते हैं। और जो इसकी दूसरी शेजवान वाली थी आ, उसका टेस्ट इतना अच्छा नहीं लगा मुझे जितना इसका लगा, बट मेरे हस्बैंड को उसका टेस्ट भी अच्छा लगा था, दोनों का अच्छा लगा था। तो देखिए इसका कलर भी थोड़ा सा डिफरेंट है, देखने में थोड़ी थोड़ी हिप्पी जैसी लग रही है, बट टेस्ट इसका बिल्कुल डिफरेंट था फ्रेंड्स। और मैं Maggie जैसे ट्वेंटी की ट्वेल्व की आती है और ये फिफ्टीन की थी, बट टेस्ट में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस था। क्वांटिटी नेट क्वांटिटी तो सेम ही रहती है, बट बनती काफ़ी टेस्टी है और बहुत ही ज़्यादा इसका डिफरेंट टेस्ट है। अगर आपने भी नहीं ट्राई किया तो ट्राई कीजिएगा। नॉर्मल शेप से तो नहीं मिलेगी फ्रेंड्स, ये जो बड़े बड़े स्टोर होते हैं वहाँ से मिलेगी। आप भी मेरे साथ खा लीजिए friends, tasty tasty hot garlic.
और आज का व्लॉग काफ़ी लंबा हो गया है फ्रेंड्स, तो इसी के साथ मैं आज का व्लॉग ख़त्म करती हूँ। कल मिलेंगे फिर नई व्लॉग के साथ, नई नई बातों के साथ। और तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स। आप घर पर ही रहिए, सुरक्षित रहिए। अब तो थोड़ा थोड़ा बाहर भी जा सकते हैं क्योंकि अब लोग बाहर जा रहे हैं, बट पूरे प्रिकॉशंस के साथ जाइए, मास्क लगा कर रखिए और हैंड वॉश वगैरह करते रहिए। वैसे तो आप सभी, अब तो हम इंडियंस को इन चीज़ों की आदत पड़ गई है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ आज का व्लॉग फिनिश करती हूँ, फिर कल मिलेंगे। Bye bye.